Hello friends, तो आ गए फिर से एक नया वीडियो लेके। तो मैं हूँ दीप शात्रा एंड आप देख रहे हैं only for design. तो नया माइक लिए, कैमरा स्टैंड लिए, लाइट सेटअप किया है, थोड़ा बहुत अच्छा वीडियो बनाने के लिए किए। देखता हूँ कैसा होता है। पहले बार बना रहा हूँ, थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा, पहले ऐसा बनाया नहीं। तो प्लीज़ बैकग्राउंड का जो कपड़ा है इसका भी इसको भी खरीदा, लेकिन इसका स्टैंड नहीं दिया, तो थोड़ा जुगाड़ बना के काम चल रहा है। तो चलिए देखते हैं आज आज वही जो वीडियो बनाता है थर्ड पार्ट वीडियो, थर्ड जो पार्ट होगा उसका थर्ड पार्ट बनाएंगे। पहला दो तो वीडियो बनाया था, तो चलिए स्टार्ट करते। देखिए ये वाला पार्ट पार्ट बनाया था दो ठो। पहला, सॉरी मेरा थोड़ा नेट का नेट बंद था, नेट को हम ओपन कर लेते। देख सकते हैं हम जो पहला ये बनाया ये वाला वीडियो है। पहला वीडियो में बैनर बनाया, then next video में ये दो सेक्शन बनाया, then ये वाला सेक्शन, ठीक है। तो मेरा यूट्यूब चैनल में देख सकते हैं आपको, ये मेरा चैनल है। प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए क्योंकि अभी भी बहुत सब्सक्राइबर बाकी है मुझे। तो ये दो तो वीडियो हम पहला, ये पहला पार्ट है, then second part है। तो आज थर्ड पार्ट स्टार्ट करेंगे। चलिए ओपन कर लेते हैं। देखिए फिर ओपन ही है, style sheet and index dot H T M L, ठीक है। तो बटन में जाए थोड़ा सा हम बड़ा कर लेते हैं, आपको देखने में। मेरा कीबोर्ड भी आ गया, कीबोर्ड आज जाके लाए हैं। तो पीएचडी ओपन कर लेते हैं। सॉरी हम भूल गए थे ओपन करना पीएचडी को। तो आज थोड़ा नया है, कैमरा लगा के इस तरह आ, इस तरह माइक पे थोड़ा नया है, बहुत घबराहट हो रहा है। प्लीज़ प्लीज़ कोई भूल होगा तो प्लीज़ ये कर लेना, मैनेज कर लेना। पहले वीडियो में मैं प्रोफेशनल यूट्यूबर नहीं हुआ, नहीं हूँ, होने का ट्राई कर रहा हूँ, अगर धीरे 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 प्लीज़। तो आज क्या करेंगे, मेनू सेक्शन बनाएंगे, ठीक है। तो हम मेनू सेक्शन बनाएंगे आज। थोड़ा पसीना भी हो रहा है क्योंकि हम फैन पंखा चला नहीं सकते, क्योंकि मेरा जो यहाँ पे पंखा चलाएंगे तो यहाँ पे साउंड आ जाएगा, इसलिए साउंड के लिए हम गर्मी में बैठ के दो दो ठो लाइट जल रहा है सामने, तो पंखा नहीं चला सकते। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। डीप लेंगे पहले, डीप सर सेक्शन, पहले सेक्शन लेंगे, सेक्शन आईडी देंगे मेनू, Div class container, ठीक है। Then हमको रो लेना है, div class row, okay। तो अब देखिए मुझे पीएचडी में जाते हैं, हमको दो टो भाग करना है, ठीक है। तो हम एक सिक्स सिक्स करके सिक्स सिक्स करके हम दो टो कॉलम लेंगे, एक में सिक्स सिक्स देंगे और एक में सिक्स देंगे, तो सिक्स सिक्स बारह होता है, बारह कॉलम दो टो भाग कर देंगे हम, ठीक है। तो चलिए हम रो में रो के अंदर पहला क्लास, और एक प्रॉब्लम है, हम क्या करेंगे ना, एक दो एक दो, ठीक है, मान लीजिए सिक्स पे चला चलाएगा, ठीक है। तो हम पहले कॉल एल जी सर हम हम देंगे class class col X L माने मतलब extra large six six, then col L G six, col M D six and col S M six and col twelve, okay. तो ये मेरा एक साइड हो गया। Then हम लेंगे दूसरा साइड, दूसरा, ठीक है। तो क्या है ना, हम पहला में हम देंगे div class, हम div class content menu content menu underscore content content, okay, menu content. Then हम लिखेंगे टाइटल को, पहले लिखेंगे एच टू टैग लेंगे, एच टू टैग लिया है, एच टी टू टैग लिया है। बहुत गर्मी हो रहा है, सॉरी सॉरी बहुत गर्मी हो रहा है यहाँ पे। तो एच टू टैग ले लिया, then उसके अंदर पेस्ट कर दिए, then उसके हम डिवाइडर देना है, तो डिवाइडर को, ठीक है, तो डिवाइडर डिवाइडर को हम कॉपी then यहाँ पे पेस्ट, तो डिवाइडर को हम पेस्ट कर दिया, लेकिन डिवाइडर हम ए वन है, हमको टू डिवाइडर लेना है, ठीक है। तो हम एक बार रिफ्रेश कर रहा हूँ, पहले रिफ्रेश कर लिया, देखिए यहाँ पे येलो डिवाइडर चाहिए, तो हम क्या करेंगे इसमें डिवाइडर टू कर देंगे, सेव।
अभी रिफ्रेश, देखिए येलो येलो आ गया, लेकिन इसका बैकग्राउंड के बैकग्राउंड में भी आप देख सकते हैं ये भी ये का ये है बैनर, मतलब डिजाइन है, टेक्सचर टेक्सचर है, इसके बैकग्राउंड में भी टेक्सचर है, सॉरी देख सकते हैं आप टेक्सचर, तो हम टेक्सचर को देंगे। हम्म तो ठीक है। Then हम और एक ये लेंगे, इसके डी डी डिवाइडर के बाद लेंगे div class sing single menu ले लिए, सिंगल मेनू, ठीक है। Then div class menu title, menu title, इसके अंदर हम क्या करेंगे, मेनू जो टाइटल है हमारा वो टाइटल को देंगे, मेनू जो टाइटल है हम टाइटल को देंगे। तो यहाँ पे जाते हैं, टाइटल को ले लिए, टाइटल दे दिया, सॉरी हमको देना पड़ेगा इसमें H two H four, हम एच फोर दे दिए, मेनू को लिख दिए, एंड स्पैन देंगे, स्पैन इसमें प्राइस लिख देंगे, मेरा प्राइस है, प्राइस को हम लिख दिए वाला, ठीक है। तो मेरा पहला हो गया। Then इसके अंदर हम देंगे H R, H R tag दे देंगे, एच आर टैग दे दिया। Then हम उसके बाद देखिए ये एक लाइन है, उसके लिए हम एच आर टैग दे दिए। Then यहाँ पे एक यहाँ पे लास्ट में मेरा नाम लिखा है, ये पी एच डी में दीप, जो भी किए मेरा नाम लिख के दिया, देख रहा हूँ दीप, दीप है मेरा नाम। तो उसके बाद हम पी टैग दे देंगे, देके पेस्ट, ठीक है। तो ये मेरा एक तो हो गया, तो हम जस्ट एक का ही हम ये करेंगे। आप देख सकते हैं हम एक का ही पहले स्टाइल करेंगे, then second वाला। तो हम क्या करेंगे, सी एस एस पे जाते, I D को कॉपी किए, सी एस एस पे दीप मेरा ऊपर में दिया हुआ है अबाउट सेक्शन में, उसको हम कॉपी कर लेंगे, जस्ट कॉपी then paste, ठीक है, then paste कर लिए। देखिए अब यहाँ पे रिफ्रेश, आप देखिए बैकग्राउंड आ गया। Then title मेनू के अंदर मेनू के अंदर हम जितना भी सी एस एस है हम सी एस एस को एक बार लिख लेते हैं। मेनू कंटेंट मेनू कंटेंट उसके बाद उसके बाद मेनू कंटेंट को कॉपी कर लिया। Then मेरे पास है menu content, then H two H two H two, ठीक है। Then menu content के बाद है मेरा single menu dot single menu, divider को भी लेना है, सॉरी यहाँ पे और एक बार दे दा, दे देता हूँ डिवाइडर के लिए। इसको कॉपी किए, यहाँ पे पेस्ट। Then जो क्लास है डिवाइडर, डिवाइडर के लिए एक ले लिए। सिंगल मेनू के अंदर जितना है हम दे देंगे। सिंगल मेनू के अंदर एच फोर एक टैग है, then एक स्पैन टैग है, copy span span then P, ठीक है, then P P tag ले लिख लिए। तो हम जो हम यहाँ पे इस फॉन्ट फैमिली को हम कॉपी कर लिए यहाँ पे, then content menu पे हम पेस्ट कर दिए, सेव। देखिए फॉन्ट अभी कलर को देना है, then हम कलर कलर कोड को भी कॉपी कर रहा हूँ। यहाँ पे जाएंगे, जाके इसको कॉपी किया, then colour colour अभी रेड दे रहा हूँ क्योंकि हम यहाँ से जो मेरा ड्रॉपर आएगा हम ड्रॉपर से कलर हम यहाँ से कॉपी कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आ गया मेरा फॉन्ट साइज ठीक है, हम फॉन्ट साइज अभी नहीं बढ़ाएंगे, फॉन्ट साइज ठीक ही है। आ, इसको हम सॉरी यहाँ से then paste, and जो ये हम कॉन इसको text align center, text align center, then इसको सेव, रिफ्रेश। देखिए टेक्स्ट अलाइन सेंटर आ गया। ओके, then हम डी डिवाइडर को भी लेंगे, इसके जस्ट मार्जिन बॉटम देंगे, margin bottom twenty pixel, And इसको भी margin bottom twenty pixel, text align center, okay. Then यहाँ पे रिफ्रेश, देखिए आ गया। Then इसका जो फॉन्ट है इसका भी सेम फॉन्ट सेम फॉन्ट चाहिए, तो हम यहाँ पे फॉन्ट कलर एंड इसको कॉपी कर रहा हूँ, करके हम यहाँ पे दे दिए। Then इसको देंगे टेक्स्ट, इसको ठीक है, एंड then इसको हम कॉपी किए, टेक्स्ट अलाइन राइट देंगे, स्पैन को देंगे टेक्स्ट अलाइन राइट, ठीक है। अब देखिए तो ये राइट में नहीं आया, तो हमको देना पड़ेगा, हम यहाँ पे जा रहे हैं इसको फ्लोट लेफ्ट, देखिए एक बार देखते हैं फ्लोट राइट, हाँ अब देखिए फ्लोट राइट पे आ गया, तो फ्लोट राइट पे आ गया। और इसका फॉन्ट फॉन्ट ठीक ही है, यही फॉन्ट है इसका, कॉपी यहाँ पे पेस्ट। हम टेक्स्ट अलाइन राइट को हम हटा देंगे, ओके सेव एंड पी। अभी क्या है, पी को हम पी को स्टाइल करेंगे। पी को एक बार देख लेते हैं, पी पी का स्टाइल करना, थोड़ा फॉन्ट साइज बढ़ाएंगे, का font size twenty pixel, colour थोड़ा डार्क कलर करेंगे, ब्लैक अभी दे रहा हूँ। Then उसको हम कलर दे देंगे, ठीक है। तो इसको हम कॉपी किए, पेस्ट कर दिया, ठीक है। तो देखिए एक एक मेरा बन गया। देखिए यहाँ पे बीच में भी एक लाइन है, तो हमने एच आर दिए थे इसलिए लाइन ले लिया, तो ये मेरा हो गया। तो हम जस्ट क्या करेंगे, जो सिंगल मेनू है, सिंगल मेनू को कॉपी करेंगे एंड इसको पेस्ट करेंगे, पेस्ट कर दिए, चार तो करके हम पेस्ट कर दिए, देखिए आ गया। लेकिन हमको क्या करना है, इसको सिंगल मेनू पे हमको थोड़ा मार मार्जिन बॉटम देना पड़ेगा। सिंगल मेनू ने हमने क्लास लिखे थे सिंगल मेनू, हाँ इस पे हम देंगे display block margin bottom twenty pixel, और थोड़ा देंगे थर्टी पिक्सल, ठीक है। Then इसको कॉपी and यहाँ पे पेस्ट। तो देखिए मेनू कितना आसानी से बहुत कम टाइम में एक मेनू बन दिया। आप कंटेंट को चेंज कर लीजिएगा, क्योंकि कंटेंट चेंज करने जाएगा तो मेरा बहुत टाइम चला जाएगा। तो कंटेंट को आप प्लीज़ चेंज कर लीजिएगा। हम इसको ही कॉपी कर रहा हूँ और पेस्ट कर रहा हूँ, ठीक है। अभी then इसको हम बाद पूरा को कॉपी कर लेते हैं। मेनू कंटेंट मेनू कंटेंट को पूरा कॉपी कर लिया, कॉपी, then दूसरे वाला में हम पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। और एक करके हम पेस्ट कर देंगे, दो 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 करके हम पेस्ट कर देंगे यहाँ पे। हाँ, मेनू कंटेंट, ठीक है। अब देखिए मेरा मेनू सेक्शन रेडी हो गया। अभी देख सकते हैं मेरा मेनू सेक्शन दो दो करके मेनू सेक्शन रेडी हो गया। और एक काम करना है, इसका जो अंदर पैडिंग देना है, जो मेनू कंटेंट हमने दिए थे ना, मेनू कंटेंट को हम देंगे padding twenty pixel, padding twenty pixel देंगे, ट्वेंटी फोर पिक्सल, ठीक है। चारों तरफ से पैडिंग दे दिए, then save. आप देख सकते हैं मेनू मेरा मेनू तैयार हो गया। आप जस्ट कंटेंट चूज कर दीजिएगा, ठीक है। मेरा मेनू हो गया। इसके बाद कौन सा सेक्शन है, हाँ यहाँ पे देखिए एक एक सेक्शन है स्पेशल बोल के, ठीक है। स्पेशल लिखा हुआ है एक सेक्शन में। तो हम क्या करेंगे, स्पेशल लिखा हुआ इसको भी हम करेंगे। तो हम कोई भी एक मेनू पे कर देते हैं। हाँ, मेनू आइटम किसके ऊपर लिखा है, सिंगल मेनू के ऊपर लिखा है स्पेशल ना। तो हम क्या करेंगे, स्पेन में सिंगल मेनू कहाँ है, सिंगल मेनू हम, हाँ ये वाला सिंगल मेनू, सिंगल मेनू इसके अंदर एक डीप ले लेते हैं स्पेशल बोल के, इसको हम कॉपी कर लिया, हाँ then एक क्लास ले लिया, इसको स्पेशल बोल के एक क्लास ले लिया, ठीक है। Then हम यहाँ पे क्या करेंगे, मेनू के अंदर स्पैन है, स्पैन के बाद हम एक क्या करेंगे, एक ऊपर ऊपर ले लेते, एक आई बटन ले लेते, आई बटन नहीं स्पैन ले लेते, स्पैन, then इसको स्पेशल। और यहाँ पे जो हम स्पैन लिखा है ना, इसके अंदर हम एच इसके अंदर एच फोर कर देंगे पहले, क्योंकि ये इस स्पैन के अंदर, ठीक है। Then हम मेनू सिंगल मेनू को कॉपी किए, Then then हमको क्या करना है, जो स्पेशल टैग को हम देंगे, सिंगल मेनू नहीं देंगे, यहाँ पे सेल को देंगे, then span. ठीक है, हम यहाँ पे रिफ्रेश कर रहा हूँ एक बार, आप देख सकते हैं यहाँ पे आ गया, सेल आ गया। तो हम इनको देंगे टेक्स्ट अलाइन राइट, नहीं ले रहा है, तो हम देंगे फ्लोट राइट, फ्लोट राइट ले लिया। पोजीशन एब्सोल्यूट देंगे, वो स्पैन भी ले रहे हैं तो हमको इसको स्पैन नहीं देंगे, थोड़ा दूसरा कोई टैग देते हैं, तो इसको हम आई टैग में दे देते हैं, I tag भी ले लेगा। ठीक है, I tag देते हैं, I tag भी हम दे सकते हैं, I tag भी दे सकते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे चेंज कर रहा हूँ I then आई। ठीक है, देखिए फ्लोट राइट पोजीशन एब्सोल्यूट, हाँ पोजीशन एब्सोल्यूट देंगे, फ्लोट राइट को हटा देते हैं, position absolute, top zero, right zero. अभी नहीं आ रहा है क्योंकि हमने जो पोजीशन इसको दिया है इसको किसके अंदर रखेंगे उसको एब्सोल्यूट देना पड़ेगा। तो हम सिंगल मेनू को देंगे पोजीशन एब्सोल्यूट, पोजीशन एब्सोल्यूट। ठीक है, सिंगल मेनू को दिया पोजीशन एब्सोल्यूट एंड जिसके अंदर रखना है उसको देना पोजीशन एब्सोल्यूट, सॉरी सॉरी जिसको जिसके अंदर रखना है कोई चीज को जिसके अंदर रखना है उसको देना है पोजीशन रिलेटिव एंड जिसको रखना है उसको देना है पोजीशन एब्सोल्यूट। ठीक है, तो हम हमको क्या करना है, सिंगल मेनू के अंदर वो आई बट I tab को रखना है, तो हम सिंगल मेनू को देंगे पोजीशन रिलेटिव एंड यहाँ इसको देंगे position absolute, then top zero right zero. देखिए कहाँ आया, रिफ्रेश कर रहा हूँ, अब देखिए आ गया। तो हम क्या करेंगे, इसको टॉप में थोड़ा माइनस में ऊपर ले जाएंगे और थोड़ा हाँ थोड़ा हाँ इतना ठीक है, अठारह माइनस बीस माइनस कर देता हूँ। बैकग्राउंड रेड कर रहा हूँ, सॉरी हमको ऐसा जो राइट को हम काट के बैकग्राउंड कर दिया। ठीक है, right zero, padding five pixel, ऊपर नीचे से दोनों तरफ से हमने देंगे टेन पिक्सल एंड ऊपर नीचे से फोर पिक्सल, ठीक है। Then देंगे कलर, कलर ब्लैक, ब्लैक थोड़ा इतना कलर नहीं, इतना ठीक है। एंड टॉप को थोड़ा और बढ़ाएंगे, हाँ बढ़ा दिया। Then ठीक ठीक ही लग रहा है स्पेशल। इसको हम फॉन्ट साइज थोड़ा कम कर कम कर देते हैं, कलर वाइट में है, सॉरी देख लेते हैं, हाँ कलर वाइट में है। जो ये कलर ये थोड़ा और डार्क में है, ठीक है। आप देख लीजिएगा कलर को, ठीक है, एक बार देख लीजिएगा। हम इसको हम तो हमने देख दिया। तो हम क्या करेंगे, थोड़ा हम तो स्पेशल आ गया, हमको क्या करना है, थोड़ा मार जो हमने आ, सिंगल मेनू लिया है उसको थोड़ा हम पैडिंग थोड़ा मार्जिन बढ़ा देंगे। Single menu then margin bottom जो किए ना उसको थोड़ा हम बढ़ा देंगे, फिफ्टी पिक्सल कर देते हैं, ठीक है। सिंगल मेनू को हम मार्जिन फिफ्टी पिक्सल कर दिए, single menu margin bottom fifty pixel, save. देखिए मैं मेरा मेनू सेक्शन हो गया, मेरा मेनू सेक्शन हो गया। देखिए बहुत अच्छा लग रहा है मेनू सेक्शन। तो चलिए देखते हैं इसके बाद क्या है। इसके बाद है टेस्टिमोनियल, ठीक है, इसके बाद है टेस्टिमोनियल। तो हम टेस्टिमोनियल को देखते हैं। आ, तो ये वाला वीडियो हम यहाँ पे ही ख़त्म कर दे आज, क्योंकि आज बहुत गर्मी लग रहा है, बहुत प्रॉब्लम हो रहा है, घर पे भी बहुत साउंड आ रहा है आसपास से बहुत। तो चलिए आज इतना ही रखते हैं वाला वीडियो में। हम नेक्स्ट वीडियो में ये दो ठो पार्ट हम कंप्लीट कर देंगे, टेस्टिमोनियल एंड ये एंड फुटर को कंप्लीट करने का ट्राई करेंगे। तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.